गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगा कैसे फ्लिपकार्ट के कस्टमर केयर के पास कॉल करके बात कर सकते हो। बहुत सारे बोलते हैं कि आखिर मतलब इससे पहले बता दूं क्यों आप बात करना चाहते हो। गाइज हो सकता है आपका प्रोडक्ट रिटर्न नहीं हो रहा होगा या आपके प्रोडक्ट आ गया होगा या आपका प्रोडक्ट डिले होगा, यानी कि आ गया होगा और उस प्रोडक्ट में क्या हुआ होगा, कुछ तो कमी होगा या आप रिप्लेसमेंट करना चाहते हो, यानी कि बहुत सारे कारण होते हैं, वो आपको मतलब पता होगा या आपको क्यों कस्टमर केयर के पास बात करना है फ्लिपकार्ट पे। तो गाइज आज के इस वीडियो में मैं आपको स्टेप बाय स्टेप करके दिखाऊंगा कैसे आप कस्टमर केयर के पास कॉल कर सकते हो और उनसे आपका जो कोई भी प्रॉब्लम हुआ होगा फ्लिपकार्ट पे ऑर्डर नहीं हो रहा होगा या पेमेंट फंस गया होगा या रिटर्न करना है या रिप्लेसमेंट करना है या आपको कोई भी प्रॉब्लम हो फ्लिपकार्ट से रिलेटेड, आप उनसे क्वेरी कर सकते हो, पूछ सकते हो बिना कोई प्रॉब्लम के, बिना कोई इशू के आपके हर प्रॉब्लम का वो सॉल्यूशन बताएंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको फ्लिपकार्ट में जा करके स्टेप बाय स्टेप करके बताता हूं कैसे आप कस्टमर केयर के पास बात कर सकते हो और अपना प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी पा सकते हो। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं शुरू।
गाइज यहाँ पे मैं आ गया हूँ अपने मोबाइल के होम स्क्रीन पे। उसके बाद गाइज अब आपको करना क्या है, फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। और गाइज जैसे ही फ्लिपकार्ट एप्लीकेशन को आप ओपन करते हैं उसके बाद कुछ ऐसा और इस प्रकार से डैशबोर्ड आता है। उसके बाद गाइज ऊपर में आपको देखने के लिए मिल जाता है थ्री डॉट। जी हाँ दोस्तों, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप थ्री डॉट पर क्लिक करते हो उसके बाद गाइज यहाँ पे बहुत सारे आपको इंटरफेस देखने के लिए मिल जाते हैं। तो हम लोग को इन सब सारे से मतलब नहीं, हम लोग को कस्टमर केयर के पास कॉल करना है, यानी कि बात करना है उनसे। तो सिंपली से आपको यहाँ पे हेल्प सेंटर पे आपको क्लिक करना है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे लास्ट में आपको देखने के लिए मिल जाएगा नीचे से आपको थर्ड नंबर वाले पे, तो हेल्प सेंटर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप नीचे से थर्ड नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो उसके बाद गाइज ऐसा और इस प्रकार से इंटरफेस आएगा। तो गाइज हम लोग को इन सब सारे से मतलब नहीं, आपको क्या करना है यहाँ पे देख सकते हो what issue are your facing, आप किस चीज का इशू फेसिंग करना चाहते हो। तो इन सब सारे चीज में जो भी आप फेसिंग करना चाहते हो उससे क्या कर सकते हो, अपना क्या करना है आपको सिलेक्ट करना है। बट हम लोग को इन सब सारे से मतलब नहीं है, हम जैसे जैसे बता रहा हूँ वैसे वैसे ही आपको क्लिक करना है। तो गाइज आपको सिंपली से I want to help other issue पर आपको क्लिक करना है, क्योंकि हम लोग को कस्टमर केयर के पास बात करना है, यानी कि यहाँ पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे सबसे लास्ट वाले पे क्लिक करने के बाद गाइज और यहाँ पे देख सकते हो सिलेक्ट एंड इशू। तो गाइज यहाँ से भी इशू सिलेक्ट कर सकते हो, बट यहाँ से क्लिक करोगे तो गाइज आपको रिटर्न में ही आपका जवाब आएगा, कस्टमर केयर के पास बात नहीं होगा। तो यहाँ पे अगेन से आपको लास्ट वाला ऑप्शन अदर्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही अदर्स वाले पे क्लिक करते हो तो गाइज यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है what issue are facing. तो गाइज अगेन से आपको अदर्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही आप अदर्स वाले ऑप्शन पर क्लिक कर करके कर करके लास्ट तक आओगे तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे कॉन्टेक्ट अस का आपको देखने के लिए मिल जाता है नीचे में। तो गाइज यहीं पे आपको कॉन्टेक्ट अस में क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही कॉन्टेक्ट अस में क्लिक करते हो तो नीचे देख सकते हो रिक्वेस्ट अ कॉल। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हो विद इन एट मिनट्स के अंदर आपके पास कॉल आ जाएगा। तो सिंपली से आपको यहाँ पे भी क्लिक करना है, रिक्वेस्ट कॉल पर आपको क्लिक करना है। और गाइज जैसा ही रिक्वेस्ट कॉल वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो आपका इसी फोन नंबर पे आपका कॉल आएगा फ्लिपकार्ट का कस्टमर केयर से। जी हाँ दोस्तों, ये नंबर आपका ऑन होना चाहिए। उसके बाद यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट कर सकते हो, तो जो भी आप लैंग्वेज में चाहते हो कॉल करवाना है तो उस लैंग्वेज में आपका आ जाएगा। तो जो आपको लैंग्वेज आता है उस लैंग्वेज को आपको ऐसे करके सिलेक्ट करना है। बट अभी मैं चाहता हूँ हिंदी में, तो हिंदी सिलेक्ट करने के बाद गाइज यहाँ पे सिलेक्ट और टाइम स्लॉट, आप कौन से टाइम में आप कॉल करवाना चाहते हो, तो गाइज यहाँ पे देख सकते हो आपके सामने कुछ ऐसा और इस प्रकार से आ जाएगा। मैं चाहता हूँ नेक्स्ट यहाँ पे सेवन मिनट के अंदर आप जो भी टाइमिंग चाहते हो, आप जो भी टाइमिंग पे फ्री रहना चाहते हो तो उस टाइमिंग पे आपका कॉल आ जाएगा। तो मेरा नेक्स्ट सेवन यहाँ पे आ जाएगा सेवन मिनट के बाद। और मैसेज में आपको कुछ भी आपको लिख देना, ओके कुछ भी आपको लिख देना। उसके बाद I agree and receive call next seven minute पे आपको क्लिक कर देना है। और गाइज जैसे ही इस पे क्लिक करते हो उसके बाद यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। और गाइज जैसे ही सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो तो गाइज आपको नेक्स्ट सेवन मिनट आपको वेट करना है।
सेवन मिनट वेट करने के बाद गाइज यहाँ पे देख सकते हैं मेरा फ्लिपकार्ट के कस्टमर केयर के पास से कॉल आ चुका है। और गाइज अब यहाँ से आप रिसीव करो और रिसीव करने के बाद जो भी बात करना चाहते हो, जो भी आपका प्रॉब्लम है, यहाँ से आप आसानी से और ईजी में अपना प्रॉब्लम का सॉल्यूशन पा सकते हो।
I hope कि आप इस वीडियो को कंप्लीट वॉच किए होंगे और स्टेप बाय स्टेप देखे होंगे तो आपका फ्लिपकार्ट के कस्टमर केयर से बात हो गया होगा। बात होने के बाद जो भी आपका प्रॉब्लम हुआ होगा उसका सॉल्यूशन हो गया होगा। और आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। और गाइज आप भी चाहते हो फ्लिपकार्ट से घर बैठे अर्न करना, जी हाँ दोस्तों, तो वीडियो का लिंक मिल गया डिस्क्रिप्शन में, 10 से पंद्रह हजार मंथली कमा सकते हो। वीडियोस का यहाँ पे भी जा करके चेकआउट कर सकते हो। तो गाइज अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को कीजिए लाइक, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए तो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब। तो गाइज मिलते हैं ऐसे ही नए और मजेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।